ओम नमस्ते जी मैं रिशी राजा आ रहे हैं सत्यपत यूटूब चनल पर आपका स्वागत करता हूं मित्रो आज हम संगती कर्णवादान की चर्चा करेंगे अगर कोई नया व्यक्ती इस वीडियो को देख रहा है जिसने इसके पहले पार्ट को नहीं देखा तो किरपया आप इसके पहले पार्ट को पहले देखें जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्सिन में दे दूंगा उसके बाद इसको देखें क्योंकि आप उसको पहले देखेंगे और फिर इसको बाद में देखेंगे तो आपको यज्ज की महिमा, यज्ज का लाग व यज्ज का महत्व उनता से समझ में आ जाएगा मित्रो, संगती करण अर्थात, मिल जुलकर कारी करना, तालमेल रखना, परस पर सहयोग की भावना रखना क्योंकि संगडन ही शक्ती है, जो परिवार, समाज वर राष्ट्र को संगडित कर विश्विजिता बनाती है, जिस प्रकार घीर, सामगरी वर समिधा की संगती एक विशाल सो दगनी को जलन देती है, उसी प्रकार यज्ज से मनुष्य में त्याग सेवावा प्रेम की भावना पन्वूती है, यही गुण मानब जीवन के लिए और समाज के लिए आवश्यक है, अरस्तु के अनुशार मनुष्य स्वभाब से एक सामाजिक प्राणी है, उसका आधार ही संगती करण है, इसके बिना मनुष्य की कोई भी आवश्यक्ता की पूर्ती नहीं हो सकती है, ना ह दिर्मान के लिए संगती करण अनिवारी है, यही संगती करण की भाबनाउतपन होती है, मित्रो संगती करण का एक दूसरा अर्थभी है, संगती करण में शमस्त सिल्पी विद्या रचायन शास्त और यंत निर्वान आदि का ग्उहन होता है, अगनी देप के माध्यम से अगनी देप को विविन्न यंत्रों में समायोजित कर अनेक कारी सिद्ध किये जा सकते हैं अगनी का एक सूप्ष रूप विद्यूत भी है वेद कहता है यजीन बर्दत अर्थाक हे विद्वानों इस यज्ज से शिल्प का विस्तार करो अनुशंधान करो विविद्य यंत्रों का निर्माण करो दंधान में को प्राप्त करो आज आप देखते होंगे जिन देशों ने आग विद्या को जाना उस पर रिशर्च किया अनुशंधान किया आज वे फल्पूल रहे हैं इसलिए यज्ज से मनुष्य में सामाजिक उन्न परस्पर प्रेम त्याग सेवा सयोग की भावना सामाजिक भावनाओं की उन्नती होती है जो मनुष्य जीवन के लिए अनिबारी है इसके बिना मनुष्य जीवन असंभव है आगे आता है दान जो यज्ज का तीश्रा उद्देश्य है जिस प्रकार परम्पिता आवश्यक्ताओं की पूर्ती कर रहा है उसी प्रकार प्रत्येक मनुष्य का फर्ज है कि वह दान द्वारा पर सेवा का उत्तम कारिकर दान का आरत है देना जो देवताओं का गुण है देवता लेते नहीं है देते हैं यही गुण मनुष्य को देवों की श्रणी में ले ज जाएगे कहा तो यह गया है कि हे मनुश्य तू सो हातों से कमा तो हजार हातों से दान कर दान का विपराय है कि अपनी उपलग्दियों का लावा आप अकेले ना लें अपितु परिवार समाज वर राष्ट्र की हितों में लगाए दान अंडव धनका ही नहीं अपितु पिद्वान विद्या का दान करें धनवान धन का दान करें बलवान शक्ती का दान करें और स्रम जी भी सेवा का दान करें दूसरों के हितों की शाहता करना ही सच्चा दान है एक बार स्वामी द्यानन जी महाराज दान की महिमा पर ब्याक्ठान कर रहे थे एक जुलाही ने खड़ी होकर प्रश्न पूछा कि महाराज मैं अति गरीब हूँ बहुत निर्धन परिवार्शे हूँ मैं दान का लाग कैसे ले सकता हूँ स्वामी जी महाराज ने उसको आत्तर दिया उसको समझाया उसको कहा कि तुम जितनी रुई जिसके लेते हो उतने ही उसको बापस कर दो यही तुमारा सबसे बड़ा दान है बास्तम में यही सच्चा यज्ज है यज्ज से प्रत्यक मनुष्य की आवश्यक्तों की पूर्थी करना ही सच्चा दान है इसी प्रब्रती से बलवै शुदेव यज्ज, पित्री यज्ज और अधिती यज्ज की पूर्थी होती है मित्रो हवन से जड़ देपताओं को प्रशनी किया परस पर मिल बैट कर संगटे थूकर यज्ज किया घीव शामक्री की आवथी दे कर दान किया यही तीनों भावना है अगर प्रत्यक मनुष्य में आ जाएं प्रत्यक मनुष्य का सरवांगीन विकास हो सकता है यह किवल यज्ज से ही संबब इसलिए अपने जीवन को यज्ज में बनाएं प्रति दिन यज्ज अवश्य करें कुछ ना कुछ समय जरूर निकालें अपनी परिवार को यज्ज में बनाएं तो आईए आज की वीडियो में बस इतना है वीडियो को लाइक करें शेयर करें जिससे सभी को यज्जी की महिमा सुनने को मिलती रहे चैनल को सब्सक्राइब करें बेल आइकन को फ्रेज करें क्योंकि सत्य पत्के माध्यम से हम आपको ऐसी की जान बर्ड़क विडियो देते रहेंगे जै हिंद जै फार